Indrajit study point में आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं NCERT class tenth अध्याय तीन मुद्रा और साख भाग तीन, जिसमें हम ऋण की शर्तों के बारे में पढ़ेंगे कि ऋण देते समय क्या शर्त रखे जाते हैं। हर ऋण समझौते में ब्याज दर निश्चित कर दी जाती है। देखो यहाँ पे ब्याज दर एक निश्चित राशि में होती है जिसे कर्जदार महाजन को मूल रकम के साथ अदा करते हैं। मूल रकम और ब्याज के साथ उसको देना पड़ता है बैंक को। इसके अलावा उधारदाता जो उधार देता है कोई समर्थक ऋणधार ऋणाधार मतलब गिरवी रखने के लिए बोलता है, गिरवी रखने की मांग कर सकता है कि भैया आप हमारे पास गिरवी रखो तो तुमको हम कर्ज देंगे। समर्थक ऋणधार ऐसे संपत्ति है, देखो जो चीज गिरवी रखते हो ऐसी संपत्ति है जिसका मालिक कर्जदार है, मतलब जो जिसका मालिक हो आप उसी पर आप कर्ज ले सकते हैं। मालिक है तो उस जमीन का कागज दे दो, उस कंपनी का कागज दे दो, उसके बाद से ही आप अपना लोन उठा सकते हैं, मतलब कर्ज ले सकते हैं। जैसा कि भूमि, इमारत, गाड़ी, पशु, बैंकों में पूंजी, और इसका इस्तेमाल वह उधारदाता को गारंटी देने के रूप में करता है। जो उधार देता है ये गारंटी के रूप में उसके पास रखा जाता है जब तक कि ऋण का भुगतान नहीं हो पाता है, नहीं होता है। यदि कर्जदार उधार वापस नहीं कर पाता, अगर कर्जदार वापस उधार नहीं दिया, पैसा नहीं दिया, तो उधारदाता को भुगतान प्राप्त के लिए संपत्ति या समर्थक ऋणधार बेचने का अधिकार होता है कि जो चीज आप वहां पर गारंटी के रूप में, गिरवी के रूप में रखे उसको वो बेच देगा। संपत्ति जैसा कि जमीन, बैंकों में जमा पूंजी, पशु इत्यादि समर्थक ऋणधार के आम उदाहरण है जिनका उपयोग कर्ज लेने के लिए किया जाता है। जो चीज भी आप धर कर कर्ज लेते हो तो वो चीज बैंक बेच देगी अपना पैसा पूरा करने के लिए, इसीलिए बैंक को कर्जा दिया जाता है। आवास ऋण, जब घर पे आप लोन लेते हो तो मेघा ने घर खरीदने के लिए बैंक से पांच लाख रुपए का कर्जा लिया। इस कर्जे पर ब्याज की वार्षिक दर बारह प्रतिशत है। कितना? बारह प्रतिशत। और इस कर्ज को दस साल में मासिक किस्तों में लौटाया जाना है। दस साल में महीने में आप उसको थोड़ा थोड़ा पैसा करके लौटा सकते हैं। कितना में? दस सालों में। मेघा को बैंक से कर्ज लेने से पहले उसे अपनी नौकरी और वेतन संबंधित रिकॉर्ड दिखाने पड़े हैं। पढ़ते हैं कि भैया आप दिखाओ तो देंगे लोन। बैंक नए घर के सभी कागज ऋणाधार के रूप में रख लेता है। घर का जो भी कागज है बैंक ले लेता है, जिससे मेघा द्वारा ब्याज समेत कर्ज लौटाने पर वापस किया जाएगा। मतलब जब वो चीज चल रहा है, तो जब आप कर्ज लौटाओगे तब आपका सारा कागज आपको दे दिया जाएगा। मेघा के आवास ऋण के अतिरिक्त विवरणों की पूर्ति करना है। ये देखो ऋण की राशि पांच लाख रुपया, ठीक है, याद रहेगा। तो यही सब पढ़ पढ़ के यहाँ पर भरना है। आगे देखते हैं, रीना की फोटो यहाँ पर दिख रही है। ब्याज दर, समर्थक ऋणाधार। अब देखो ब्याज दर और जो आपको ऋण दे रहा है, जो समर्थ है उसमें आवश्यक कागजात, जो आवश्यक कागज है, भुगतान के तरीकों को सम्मिलित रूप से ऋण की शर्तों शर्त कहा जाता है, मतलब उसी को ऋण का शर्त कहा जाता है। जैसे हम यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ से जिसका उप, नहीं नीचे से ही ठीक है। ब्याज दर, समर्थक ऋणधार, आवश्यक कागजात और भुगतान के तरीकों को सम्मिलित रूप से ऋण की शर्तें कहा जाते हैं। ठीक है, ऋण की शर्तें कहा जाता है। ऋण की शर्तों में एक ऋण व्यवस्था से दूसरी ऋण व्यवस्था में काफी फर्क आ जाता है। देखो यहाँ पर है, ऋण की शर्तों में एक ऋण व्यवस्था से दूसरे में ऋण व्यवस्था में, शर्तों की व्यवस्था और ऋण व्यवस्था में काफी फर्क होता है। कर्ज की शर्तें उधारदाता, जो उधार लिया है उधारदाता और कर्जदाता के प्रति, मतलब प्रकृति पर, मतलब उसके दोनों के व्यवहार पर भी निर्भर करती है। अगले भाग में ऐसे उदाहरण दिए गए हैं जहां विभिन्न ऋण व्यवस्थाओं को व्यवस्थाओं में ऋण की शर्तें अलग अलग हैं, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। ये विचार करना है जो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जरूरी नहीं है, जिसको आप खुद कर सकते हैं। आगे देखते हैं विविध प्रकार के साख प्रबंधन, जो शाखा प्रबंधन होते हैं बैंक वाले। एक गांव का उदाहरण लेते हैं। रोहित और रंजन ने कक्षा में ऋण की शर्तों के बारे में पढ़ा खत्म किया था, पढ़ना खत्म ही किया था। वे अपने इलाके में प्रचलित विविध प्रकार के ऋण प्रबंधकों को जांचने के उत्साह थे कि हम उनको जांचेंगे, कौन लोग उधार देते हैं, कर्ज कौन लोग लेते हैं, कर्जदार कौन थे, मतलब कर्ज कौन लेते हैं, और है ऋण की क्या शर्तें हैं, और कर्ज लेते हैं चाहे देते हैं तो क्या शर्त रखते हैं। उन्होंने अपने गांव के कुछ लोगों से बात करने का फैसला किया। आगे आप उनका लेख पढ़ सकते हैं, लेख पढ़िए। पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस। हम सीधा उन लेखों में जाते हैं जहां दिन के समय दिन के समय इस समय, क्योंकि दिन में ही फ्री रहता है कोई, तो दिन के इस समय अधिकतर किसान और मजदूर काम कर रहे होंगे। खेतों में आलू की फसल लगी हुई है। पहले हम, क्योंकि नवंबर में आलू की फसल लगी जाती है, जहां पर उत्तर बिहार में, मध्य बिहार सॉरी उत्तर भारत और मध्य भारत में लग जाता है। पहले हम सोनपुर, एक छोटा सा गांव, बिहार का एक सोनपुर छोटा सा गांव जहां सिंचाई की सुविधाएं मौजूद है, कि एक छोटे किसान श्यामल श्यामल से मिलते हैं और श्यामल से मिलने के बाद श्यामल के बात पढ़ते हैं। यहाँ पे श्यामल का कहना है कि उसे अपने एक दशमलव पांच एकड़ जमीन को जोतने के लिए हर मौसम में उधार लेने की जरूरत पड़ती है। कुछ साल पहले तक वह गांव के महाजन से ऋण लेता था, जिस पर उसे पांच प्रतिशत मासिक ब्याज देनी पड़ती थी, साठ प्रतिशत वार्षिक। ठीक है, और आगे है, पिछले कुछ वर्षों से श्याम गांव के एक किसान व्यापारी से तीन प्रतिशत मासिक दर पर ब्याज लेता है। पहले कहां से लेता था? पहले कहां से लेता था? गांव के महाजन से, जो पांच प्रतिशत पर देता था ब्याज, मतलब लोन देता था, कर देता था, और यार लोन नहीं, उनको उधार देता था। अब जब कोई एक व्यापारी दे रहा है तो तीन प्रतिशत पर दे रहा है, तो फायदा है दो प्रतिशत, तो उससे लिया जाता है। जुताई के मौसम की शुरुआत होने पर व्यापारी ऋण पर कृषि संबंधित आगतें जरूरतें मुहैया कराता है, जिसे फसल तैयार हो जाने पर वापस करना होता है। फसल तैयार हो गया तो बेचकर वापस कर दो। ऋण पर ब्याज के अलावा व्यापारी किसानों से वादा लेता है कि वह अपनी फसल उसी को बेचेगा, हमसे पैसा लिया तो मेरे को बेचोगे। इस तरह व्यापारी निश्चिंत रहता है कि ऋण की आयादित, मतलब ऋण हमारे पास आ जाए, आयादित समय से हो जाएगी, मतलब जल्दी पैसा मिल जाएगा। फसल की कीमतें फसल काटने काटते समय कम होती है। फसल जब कटता है उस समय फसल की कीमतें सस्ती होती है, इसलिए वह किसानों से कम कीमत पर फसल खरीद कर और बाद में कीमत बढ़ने बढ़ने पर बेचकर भारी मुनाफा कमाता है। व्यापारी को उस समय फसल खरीदने से मुनाफा होता है, वह फसल सस्ते में खरीद कर बाद में कीमत बढ़ाकर उसको बेच देता है। अब देखते हैं, अब हम अरुण से मिलते हैं। अरुण जो एक किसान मजदूर के काम का निरीक्षण कर रहा है, मतलब मजदूर, किसान मजदूर जो होते हैं उनका निरीक्षण कर रहा है और जांच पड़ताल कर रहा है। अरुण के पास सात एकड़ जमीन है, मालिक है, और मजदूरों के मजदूरों को देख रहा है काम कर रहे हैं कि नहीं। अरुण सोनपुर के उन कुछ उन कुछ लोगों में से है जिसे खेती के लिए बैंक से ऋण मिलता है। इस ऋण पर वार्षिक ब्याज दर आठ दशमलव पांच प्रतिशत है। बाप रे, डबल है तो। और इसे अगले तीन वर्षों में कभी भी लौटाया जा सकता है। अरुण की योजना है कि वे फसल तैयार होने पर अपनी उपज का कुछ हिस्सा बेचकर इस ऋण की आयादी मतलब लौटा देगा। वह बाकी आलू की फसल को शीत भंडार कोल्ड स्टोर गृह में कोल्ड स्टोर में रखकर बैंकों से उसके बदले नया ऋण लेने के लिए दरख्वास्त देना चाहता है कि नया अब लोन दो हमको, नया कर्ज दो। बैंक उन किसानों को ऐसी सुविधा देने के लिए तैयार है जो पहले भी खेती के लिए उसे ऋण ले चुके होते हैं, जो कर्ज ले चुके रहते हैं उनसे बैंक खुश रहता है, चल भाई ये लौटा देगा, दे दो दे दो। फिर रामा की बात आती है तो रामा निकट के खेत में निकट के खेत में कृषि मजदूर के रूप में काम करती है। साल में कई महीने कई महीने रामा के पास कोई काम नहीं होता। उसे अपने रोजमर्रा के खर्चों के लिए कर्ज लेना पड़ता है। अचानक बीमार पड़ने पर या परिवार में किसी समारोह पर खर्च करने के लिए भी उसे कर्ज लेना पड़ता है। रामा कर्ज के लिए अपने मालिक पर, जो सोनपुर का मध्यवर्गीय भूमि भूस्वामी है, मध्यवर्गीय मिडिल क्लास का एक भूमि के जमीन का मालिक है, उस पर ही आश्रित है। भूस्वामी उसे पांच प्रतिशत मासिक ब्याज दर पर ऋण देता है। रामा उस कर्ज को रमा उस कर्ज को भूस्वामी के यहाँ काम करके वापस करती है, काम करके सधा देती है। अधिकांश रामा को नया ऋण लेना पड़ जाता है, जबकि वह पुराना ऋण लौटा भी नहीं पाती है, फिर भी उसको जमीन ले जाना मतलब उसको ऋण लेना पड़ता है, कर्जा लेना पड़ता है। वर्तमान में उसे भूस्वामी के पांच हजार रुपए देने हैं। अभी उसको पांच हजार रुपया देना है। यद्यपि भूस्वामी उसके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करता और रामा के साथ जमीन का मालिक अच्छा व्यवहार नहीं करता, फिर भी वह उसके लिए लगातार काम करती है ताकि आवश्यकता पड़ने पर उसे ऋण मिल सके। रामा हमें बताती है कि सोनपुर में भूमिहीन लोगों के लिए ऋण का कर्ज का एकमात्र स्रोत भूस्वामी मतलब जमीन का मालिक, दलाल, चाहे उसको बोला जाए तो जमींदार ही होता है, बाकी दूसरा कोई नहीं दे पाता है। काहे कि उधर बालू माफिया बहुत होता है, सब बालू माफिया उसके पास पैसा भरपार है तो दे देगा तुरंत। सहकारी समितियों से ऋण, सरकारी समिति जो कर्जा देता है उससे देखते हैं। बैंकों के अलावा ग्रामीण क्षेत्रों से सस्ते ऋण का एक अन्य स्रोत सरकारी समितियां हैं। सहकारी समिति के सदस्य अपने संसाधनों को कुछ क्षेत्रों में सहयोग के लिए एकत्र करते हैं। कई प्रकार की सरकारी समितियां संभव है, जैसे किसानों, बुनकरों एवं औद्योगिक मजदूरों इत्यादि की सरकारी समितियां। कृषक सरकारी समितियां सोनपुर के नजदीक एक गांव में काम करती हैं। इसके अब इसके होता क्या, इसके दो हज़ार तीन सौ किसान सदस्य हैं। यह अपने सदस्य यह अपने सदस्यों से जमा प्राप्त करते हैं और इस जमा पूंजी को ऋणाधार मानते हुए, मतलब ऋणाधार क्या बोलते हैं, जो आपको ऋण देता है, ऋणाधार मानते हुए इस सहकारी समिति ने बैंक से बड़ा ऋण प्राप्त किया है, क्योंकि सब लोग वहां पर जमा किए हैं, जिसको जरूरत है उसको देगा। इस पूंजी का इस्तेमाल सदस्यों को कर्जा देने के लिए किया जाता है, सबसे लेकर उसको कर्जा देने के लिए किया जाता है। यह ऋण लौटाने के बाद कर्ज का दूसरा दौर शुरू किया जाता है कि फिर अब दूसरा दौर लौटा दो तो फिर अब फिर लो, फिर दो, फिर लो, फिर दो। कृषक सहकारी समिति कृषक उपकरण खरीदने, खेती तथा कृषक व्यापार खरीदने, मछली पकड़ने, घर बनाने और अन्य विभिन्न प्रकार के खर्चों के लिए ऋण मुहैया कराता है, पैसा देता है। देखो यहाँ पर आलू दिया गया है। आओ इन पर विचार करते हैं। सोनपुर में ऋण के विभिन्न स्रोतों की सूची बनाइए। अलग अलग प्रकार की सूची बनाना है। ऊपर दिए गए अनुच्छेदों में ऋण के विभिन्न प्रयोगों वाली पंक्तियों को रेखांकित कीजिए। ये सवाल है जिस पर आपको खुद से चर्चा करना है। ये ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, नहीं तो मैं बताता, आसान है, इसलिए आप इसको खुद से पढ़ के समझो और नहीं समझ में आता है तो एक कमेंट करो, उसके बाद से हम समझाने के लिए है ना। और हमसे नहीं करना है तो जो सामने टीचर है सवाल लिख लो, ये सब सवाल को लिख लेना बुक में देखकर, अपने बुक में बता देता हूँ कहाँ मिलेगा। NCERT का बुक डाउनलोड कर लेना, लिंक शायद डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, जरूर मिलेगा, मैं फिर से दे दूंगा इसमें। उसको क्लिक करना, पीडीएफ डाउनलोड करना, देखना, और नहीं तो आपके पास बुक होना चाहिए पीडीएफ फॉर्म में, तो आपको हमेशा पर्सनल मोबाइल चाहिए। तो टेंथ क्लास में पर्सनल मोबाइल हर किसी को नहीं हो पाता है, क्योंकि मध्यवर्गीय परिवार में हर कोई के पास फोन हो ये जरूरी नहीं है। आजकल के डेट में हो सकते हैं, लेकिन मैं तो ये बोलूंगा कि आप किताब ही पढ़ना, फोन मत इस्तेमाल करना। और उसमें आप टिक लगा लेना, सवाल को लिख लेना और मास्टर जी से पूछना, मास्टर जी बताइए इसका जवाब। नहीं बताएंगे प्रिंसिपल से कंप्लेन करो, प्रधानाध्यापक नहीं बताता है थाने में जाकर कंप्लेन करो डायरेक्ट कि ये सर हमको ये नहीं बता रहे हैं, हमें एजुकेशन शिक्षा अधिनियम के तौर पे हमें यहाँ पर सुरक्षा मुहैया कराया जाए, हमें हर किसी को पैदाइशी शिक्षा का अधिकार है। तो शिक्षा अधिनियम एक्ट के अनुसार आप अपना केस अपील जारी कर सकते हैं, जिसके वजह से प्रधानाध्यापक और वो शिक्षक दोनों अरेस्ट हो जाएंगे, सस्पेंड हो जाएंगे, नौकरी खत्म हो जाएगी उनकी। ये सब आपको जानना पड़ेगा, क्योंकि शिक्षा आपका अधिकार है, जो आपसे छीन रहा है वो सबसे बड़ा राक्षस है।
भारत में औपचारिक क्षेत्रों में शाखा, अब देखिए कौन कौन से क्षेत्र में कितना शाखा है, ठीक है। वर्ष दो हज़ार बारह में भारत में एक हज़ार ग्रामीण परिवारों के शाखा के स्रोत, ये देख लो, सरकारी शाखा एक प्रतिशत कर्ज देने वाला, और सहकारी समितियां पच्चीस प्रतिशत, व्यवसायिक लोग पच्चीस प्रतिशत और साहूकार तैंतीस प्रतिशत है। और अनौपचारिक बैंक तो इसमें बहुत कम है, बैंक की तो मात्रा ही बहुत कम है। चलिए जानते हैं भारत में औपचारिक क्षेत्रों में शाखा कैसे होते हैं। हमने ऊपर के उदाहरण में देखा है कि लोग विभिन्न स्रोतों से ऋण प्राप्त करते हैं, अलग अलग प्रकार से कर्जा लेते हैं। विभिन्न प्रकार के ऋणों को दो वर्गों में बांटा जा सकता है, औपचारिक तथा अनौपचारिक क्षेत्रिक ऋण। पहले वर्ग में बैंकों और सहकारी समितियों से लिए गए कर्जे आते हैं। पहले में आप बैंक से लो चाहे सरकारी सहकारी समितियों से लो, पहले में आ जाएगा। अनौपचारिक उधारदाता में साहूकार व्यापारी, जो औपचारिक नहीं होते हैं, अनौपचारिक होते हैं, इसमें साहूकार, व्यापारी, मालिक, रिश्तेदार, दोस्त इत्यादि आते हैं, याद रहेगा। जिसमें आलेख एक में देख सकते हैं अनौपचारिक में कितने प्रतिशत आते हैं, कितना आ जाता है, दो प्रतिशत, जिसमें साहूकार, व्यापारी, मालिक या रिश्तेदार देता है। याद रहेगा ना? अवश्य रहेगा, भूलोगे थोड़ी ना। आलेख एक में भारत के ग्रामीण परिवारों के लिए ऋण के विभिन्न स्रोतों को दिया देखा जा रहा है। यहाँ पर देखो कितने प्रकार से कर्ज लोग देते हैं, लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छह, छह प्रकार से। क्या अधिक ऋण औपचारिक क्षेत्र से आ रहा है? क्या ज्यादा कर्ज औपचारिक क्षेत्र से आता है? औपचारिक मतलब क्या, जो जो आपको पैसा दे सकता है, व्यापारिक क्षेत्र में ही समझ लो एक तरह से, वहां से आ रहा है या अनौपचारिक क्षेत्र से आ रहा है। सबसे ज्यादा आता है कहां से? रिश्तेदार एवं मित्रों के तरफ से, और उसके बाद साहूकार की तरफ से आता है। इसमें आप समझ लो कि अनौपचारिक के तरफ से ज्यादा कर्ज मिलता है आपको। भारतीय रिजर्व बैंक ऋणों के औपचारिक स्रोतों की कार्यप्रणाली पर नजर रखता है। भारतीय रिजर्व बैंक कर्जा देने वाले पर नजर रखता है। उदाहरण के लिए हमने देखा है कि बैंक अपनी जमा का एक न्यूनतम नगद हिस्सा अपने पास रखता है और आर बी आई नजर रखता है कि बैंक वास्तव में नगद शेष बनाए हुए है। R B I R B I Reserve Bank of India, जिसको भारतीय रिजर्व बैंक बोलते हैं, वो देखता है कि इस पर भी नजर रखता है कि बैंक केवल लाभ अर्जित करने वाले व्यापारियों और व्यवसायियों को ही ऋण देता है, उसी को मुहैया कराता है या बाकी छोटे किसानों को भी करवाता है। छोटे उद्योग, छोटे कर्जदार इत्यादि को भी ऋण दे रहे हैं। ये सब देखता है कौन? भारतीय रिजर्व बैंक, कि किसको किसको दिया जा रहा है। समय समय पर बैंकों द्वारा आर बी आई को यह जानकारी देनी पड़ती है कि वे किसान वे कितना और किनको ऋण दे रहे हैं। आर बी आई को यह बताना पड़ता है कोई कितना और कितना ऋण किसको दिया जा रहा है और उसकी ब्याज की दर क्या है और कितना ब्याज पर दे रहे हैं, ये दर भी बताना पड़ता है। अनौपचारिक क्षेत्र में ऋणदाताओं की गतिविधियों की देखरेख करने वाले कोई संस्था नहीं है। देखो, अनौपचारिक में देखा जाए तो ऋण देने वालों की गतिविधि जो है उसको देखने वाला कोई संस्था नहीं है। एक इच्छित दरों पर ऋण दे सकते हैं। उन्हें नाजायज तरीकों से अपने पैसे वापस लेने से रोकने वाला कोई नहीं है। नाजायज तरीके से पैसे वापस लेने से कोई नहीं रोक सकता। जो गुंडे मवाली नेता उता से आप कर्ज लोगे तो तो आपको जबरदस्ती लेगा ना, नहीं दोगे तो आपके घर के लड़कियों को उठा ले जाएगा, नहीं तो आपके बैल को उठा ले जाएगा, नहीं तो आपका सामान गाड़ी वगैरह स्कूटर ले जाएगा, कुछ ना कुछ ले जाएगा। यहाँ पे देखो, लेकिन बैंक हमारी उच्च आय क्यों चाहती है? बैंक हमें ज्यादा कमाते हुए क्यों देखना चाहती है? क्योंकि ज्यादा आप कमाओगे तभी तो हमारे पास पैसा जमा करोगे, ज्यादा कमाओगे तभी ना आपके मन में लालच होगा, नहीं कमाओगे तो कहां से होगा। औपचारिक ऋण औपचारिक ऋणदाताओं की तुलना में अनौपचारिक क्षेत्र में ज्यादातर ऋणदाता कहीं अधिक ब्याज वसूल करते हैं। देखो, औपचारिक में तो ठीक है, जो अनौपचारिक होता है उसमें ऋण दिया जाता है लेकिन उसका ब्याज बहुत ज्यादा वसूला जाता है। इसलिए अनौपचारिक ऋण कर्जदाता को अधिक मांग पड़ती है और उनसे उसे ज्यादा मांग लिया जाता है और वो लोग क्या करते हैं, जबरदस्ती पैसा भी वसूलते हैं। आगे देखते हैं, ऋण की ऊंची लागत का अर्थ है कर्ज की आय का अधिकतर हिस्सा ऋण की अदायगी में ही खर्च हो जाता है। ऋण का उच्च लागत, ऋण का उच्च लागत अर्थात कर्जा की आय का अधिकार अधिकतर हिस्सा, कर्जा जो दिया जाता है उसका अधिकतर हिस्सा किसको दिया जाता है, खर्च हो जाता है। इसलिए कर्जदारों के पास अपने लिए कम आय बचती है, कम पैसा बचता है। सारा तो कर्ज दे दिए, जो कर्जदार है कर्ज दे रहा है उसके पास पैसा कम बचता है। जैसे कि हमने सोनपुर के श्यामल के मामले में देखा है, कुछ मामलों में ऋण के ऊंची ब्याज दरों के कारण जब ऋण का ब्याज ज्यादा होता है तो ब्याज तो कर्ज वापस करने के रकम कर्जदार की आय से भी अधिक होती है। जो कर्जदार दिया है, कर्ज दिया है, अब देखो यहाँ पर पैसा दिए, ब्याज दर ज्यादा है, तो जो कर्जा लौटा रहा है तो ब्याज देगा ना, जिसके वजह से कर्जदार को अपने आय में से भी पैसा देना पड़ता है। इसके कारण ऋण का बोझ बढ़ जाता है, ऋण का बोझ बढ़ जाता है किसानों पे। जैसा कि हमने सोनपुर की रमा के मामले में देखा है कि वो एक बार फंस गई तो उससे निकलना बहुत मुश्किल था। और व्यक्ति, अब देखो यहाँ पर और और व्यक्ति ऋण जाल ऋण जाल में फंस जाता है, इसी कारण ऋण जाल में फंस जाता है। ऐसा भी संभव है कि जो लोग कर्ज लेकर अपना उद्यम शुरू करना चाहते हैं, कोई भी कंपनी, कोई भी फैक्ट्री, कुछ भी व्यापार चालू करना चाहते हैं, वे ऋण की अधिक लागत को देखकर पीछे हट जाते हैं। देखते हैं कि ज्यादा पैसा देना पड़ता है, वो पीछे हट जाते हैं। इन सभी कारणों को देखते हुए बैंकों को, सहकारी समितियों को ज्यादा कर्ज देना चाहिए। अब देखो बैंक को है कि बैंक और सहकारी समिति, इनको ज्यादा कर्ज देना चाहिए कि लोग ऐसे चुंगलों में ना फंसे। इसके जरिए लोगों की आय बढ़ सकती है। अब ये सरकारी समिति देगा तो लोगों की आय बढ़ेगी और बहुत से लोग अपने विभिन्न जरूरतों के लिए आ, सस्ता कर्ज ले सकते हैं, सस्ता कर्ज ले सकते हैं और अपना चुका भी सकते हैं। वे फसल लगा सकते हैं, कोई कारोबार कर सकते हैं, छोटे उद्योग इत्यादि लगा सकते हैं। वे नया उद्योग लगा सकते हैं या वस्तुओं का व्यापार कर सकते हैं। सस्ता और सामर्थ्य के अनुकूल, सस्ता और अपने क्षमता के अनुकूल अनुसार कर्ज देश के विकास के लिए अति आवश्यक है। मतलब इतना दिया जाए तो देश के विकास के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अब अगले भाग में पढ़ेंगे औपचारिक और अनौपचारिक शाखा किसे, मतलब किसे क्या मिलता है। फिर से समझो, औपचारिक और अनौपचारिक शाखा किसे क्या मिलता है, ठीक है। इसके बारे में डिटेल्स में जानेंगे, आलेख दो को दिखाकर बताते हैं, ठीक है। Indrajit study point में जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करते हैं आप कमेंट जरूर करेंगे, आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। विद इन ट्वेंटी फोर our में आपको रिप्लाई प्रोवाइड करा दिए जाएंगे।